तो है गाइस असलाम वालेकुम कैसे है आप सब उमीद करती हो आप सब अच्छे सूंगे तो गाइस यहां पे आज मैं बना रही आवकड़ो का जूस यानि की शर्वत अवकड़ो था तो यहां पर मैंने एग अच्छे से निकाल लिया और यहां पर डाल लिया पॉट में यहा सिंपल सा जूस होगा इसको पहले में ग्रांड करूंगे अलकर साथ दूद आलकर एंड मैंने सब्जा भीगा के रखा था थोड़ा सा जादा पतला पतला भी निगाड़ा भी नेक दौम ठीक मिल्क शेक जैसा नहीं जैसे हम नौबल शेबत बनाते क्योंके आज है महरम की दसवी झालती हम जयते हैं जो बहुत दूर है यहां से बहुत तो आज मैंने शका कुछ घर के लिएक कर लिति भी तो यहां दाल गोश्ट बनाई हूं मैंने आपर और राइस अभी नहीं बनाई हूं राइस कि अभी तो इत्य जल्दी कोई खाएगा भी नहीं तो सोची शर्बत ही बना देती हूं यह पर शर्बत के लिए और खाने में नेगेश कैन और बना जाहिए जय से भी अपम भॉलो ऑन थाप तो इहां पर रहां कर दो कि ऐसे वर वकाटो प्याना कि उसलिदाखने लिकिनी ओकर जरू है weights Karma के लिकागा एक लचक को सब्सक्क्ण और तो पनाउ मैं छेहां फिकंडमां इसलिए मैं दिखानी पाई बच चोके होता है इतना बड़ा उसके अंदर से सीट्स निकला है इसका भी कुछ ना कुछ करेंगे क्यों आठ या नौ मैंने में इसका छोटा असा पौदा आता है तो यह मेरे किसी काम का नहीं है बाट खेर जो भी है यहां पर मैंने अच्छे से चनली जाओ निएगो आठ तो चली है इसको पीस कर लेते हैं चल्लेगा इस पीस Kली इचोटे हैं ज्रूद के मैं पीस कर लोंगी बाद में और दूद डालोंकि दूद कच्चा ही रहूंगी ऐब इससा फ्रूुट है जिसका आप चतनी बना सकते हो सांविचे लिए इससे बना सकते हो, भल्रीक बना सकते हो, मतलब इसका और एक्षुल thanks ma actually basic taste नहीं होता, तो अगर आप इसकाइक जैसे तीखा एपको जैसे तीखा बनादा ता अप लिगे तीखा सकते हो, आपको एससे मीठा बना ना मीठा बना सकते हो तो चॉइस इस आपको जैसे बनाना है वैसा बट मुझे ऐसा लगता है टोस्ट वर्स से बेटर होता है मिलक्षेक, जूस, शर्वत, बेस्ट है यहां पर दूद और डालेंगे दूद देना देखो यह ऐसे करते तब गिरता है और अगर मैं पीचर के तरफ दालूँ यह न तो आगे गिरेगा देखे एक दम ठीक है अभी भी बड़ा भी भी इसके अंदर एक क्रंचिनेस है तो और इसको तोड़ा और पीस हैंगे क्या हो गया कबीर क्या बोला क्या हुआ तो यहां पर अपना मस्द आवा क्या जो देखिए मस्द एक दम से पीस गया है अब इसको जब बाउल में रखा तो उसमें डालेंगे यहां पर मैंने यह ले लिए जिसमें मैंने सबजा रखा हुआ है सबजे के अंदर ही हमको आट करना है तो सबसे पहले मैं पर दूद लूँगे मैंने पहले एक गिलास दूद ली थी तो आदा गिलास मैंने यूज किया है पीसने के लिए यहां पर मैं अपने मेजर के हिसाब से दूद आट करूंगी एक गिलास मिक्स करके मैं इसको फ्रीज में ठंडा होने के लिए रख दूँगी उसके बाद शाम के डैम पर बच्चों को ठंडा ठंडा मस एकलम दूँगे यहां पर मेरा दो ग्लास हो गया हाफ और हाफ मैंने पीसने के लिए यूज करेंगे टोटल तीन ग्लास दूद हो गया यहां पर अब यहां पर जो मैंने आट करूंगी इसके बाद में शकर शकर आइधिक में को पहला एट कर लेना चाहिए क्या बोलते हो क्योंकि मैंने गाइस पहले जिंदगी में कभी भी बिल्बबदा है कभि भी नहीं नहीं बनाया है बिल्कुल भी नहीं कभी भी नहीं मैंने अपने लाइफ में कभी भी wins हर चीज समझ में आ गया कि क्या हॉर कीसे का तक करूंगी में आड़ करूंगी बारिश चालू हो गई शाम के टम पे शाम अदब भी हुआ नहीं है शक्कर गाइज में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही एड़ करें क्योंकि आवो के अड़ो में टेस्ट नहीं होता चलिए दाल एерт इसमें ठोड़ा सा ड्राइफू्ट भी आड़ोगा सब अच्छे से मिक्स मिक्स आव के आडो का जूस आवो का यूस आव के आडो कर लोग बोलतहें डर्ãुख बेस्ट होता है अगाडूग जूस बना कीूस तो चलिए इसको अच्छे से मिक्स करके लेती है चलिए शक्र को तो मैं ने आप अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसमें मैं अवोकेड़ जो मैंने पीसा था उसको भी इसी में आड़ कर दूँगी और जो से बचा हुआ है वह भी इसी में निकाल लोगी कि मैं कुछ चट्री वहरा नहीं बना रही हूं तो जो एक्स्रा है वह भी इसी में आड़ कर दूँगी और इसको अच्छे से मैं फिरसे मिक्स करोंगी क्योंकि इतना ज्यादा क्रीमी टेक्श्र ना बहुत ज्यादा यह आई एक्चुली पता इससे हम नॉर्मल और ग्रीन चटनी वगरा जो था नाम जैसे पुदीनी की चटनी ये तो आप इससे वो भी बना सकते हो जालिए यहाँ पर गाइज मैं इसको अच्छे से मिक्स करके लेती हो पुरा बड़ा बर्तन लेना चीए मुझे ऐसे लग रहा ओड़ रहा है यह अच्छे से कर रही हूं ताकि अच्छे कि मिक्स हो जाए इसका टेक्श्चर इतना क्रीमी है ना तो मिक्स होने के लिए बहुत टाइम ले रहा है बड़ मैं मैं होने मिक्स करके रूँगी अब कंटिनुसली इसको ऐसे नहीं चलाईएगा वरना फिर वो पूरा उड़ जाएगा इसले में रुक रुक के रुक के कर रही है चलिए गार भी हो गया यहां पर पफेक्ट लिमिक्स हो गया इग्दम देखे पतला भी नहीं हो बहुत ज्यादा गाड़ा भी नहीं है यहां पर ओके दन पूरा मेरा हाथ गंदा हो यह इतना उड़ रहा ना इधर इधर चलिए अगर इस यहां पर जो भी था सब हटा दी अब यह देखिए आप इसके एक्जैक्ली टेक्स्चर देख सकते हैं यहां पर मैं थोड़ा जस एक फ्लेवर के लिए वनीला एसेंस एक खुश्बू के लिए डालोंगी क्योंकि अवर्काड़ जो मैंने डाली ना एक्शली वो मुझे नहीं समझा मतलब एक जब आप खाओगे तो उसकाड़ वो टेस्ट लेस्ट है बढ़ा थोड़ा बद बेनीला ऐसे जिसमें आट करना चाहूंगी जैस फोर टेस्ट क्योंकि खुश्बू ही नहीं आएगा शर्वत में तो फिर मतलब ही नहीं है शर्वत का यहां पर मैंने बहुत कम डाला बहुत जादा नहीं डाला इसके अलावा राइस मेरे पस काजू बदाम है तो यहां पर मैं काजू बदाम भी एड़ कर रही हूं तो यहां पर गाईस मेरा देखे पूरा यहां पर इतना यह सब ऐसे गीरा हूँ है धूद अभी गीरी रहा तो यहां पर देखे गाईस अब वोक्याडू आप मिल्कशेक बोलो जूस बोलो बनके रेडी हो चुक है अब आपको अगर ठंडा पीना है तो आप ठंडा पी सकते हो आपको ठंडा नहीं ची क्यूंकि बारिश का मौसम है ठंडा नहीं चाहिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं यहां पर हम थोड़ा सा काजू बदा हम उपर से डालेंगे गाईस और यहां पर हमारा एकदम मस्त वाला अवोक्याडू का जूस बनके रेडी हो चुका है तो आप देख सकते हैं एकदम पर्फेक्ली मैं आपको नजदीक से दिखाते हूं तो आप देख सकते हैं बहुत ब अवोक्याडो का कलर है एक्सेक्ली वैसा ही हमारा जूस पर आप मिल्क्षे भी बोल चकते हो बनके रेडी हो चुका है देखिए बहुत सिंपल सा अवोक्याडो का जूस्ता गाईस मैंने बनाया है बट अभी जो है और भी जो है उसको मैं रग दूंगी फ्रिज में ठंड ह होने खेले ता कि ठंडा हो जाए तो मैं बच्चों का अराम से दे सकती हूं तो चलिए गाईस यहां पर मेरा अवोक्याडो जूस बनके रेडी है और आप सब को महरम का दसवी मुबारक को आई होब आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शे हुआ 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 है